दोस्तों नमस्कार। यदि आप किसी भी चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, कोई चुनाव लड़ना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि चुनाव में आप एक बेहतर कैंडिडेट कैसे बन सकते हैं, कैसे अपने विरोधियों से आगे रह सकते हैं और कैसे किसी भी चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करके जीत हासिल कर सकते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम राजीव साहू है और मैं एक पॉलिटिकल सक्सेस कोच हूं और मेरा मिशन है राजनीति में एक लाख ऐसे फ्यूचर लीडर्स की मदद करना जो भविष्य में हमारे देश को और समाज को एक बढ़िया नेतृत्व प्रदान कर सकें। और आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है जिसमें हम बातचीत करने वाले हैं छह ऐसे अचूक और प्रभावशाली तरीके जिससे आप किसी भी चुनाव की बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, एक बेहतर कैंडिडेट के रूप में अपने विरोधियों से आगे रह सकते हैं और किसी भी चुनाव में जीत हासिल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन हिट करना ना भूलें ताकि इस तरीके के और भी जो इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं उन्हें आप कभी भी मिस ना करें। तो आइए आते हैं आज के विषय में जिसमें हम बातचीत करेंगे छह ऐसे स्टेप्स, छह ऐसे रहस्य, छह ऐसे तरीके जिससे आप किसी भी चुनाव में बेहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं, चुनाव को अपने मुट्ठी में कर सकते हैं और किसी भी चुनाव में जीत हासिल कर सकते हैं। तो वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा और नोट्स जरूर बनाइए ताकि आप सारे पॉइंट्स को फॉलो कर सकें। तो आइए देखते हैं पहला पॉइंट कौन सा है। सबसे पहला पॉइंट जो किसी भी चुनाव की तैयारी में आपको करना है वो है अपना यूएसपी, जिसको बोलते हैं हम यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन, उसको डिफाइन करना। आपकी यूएसपी क्या है एक कैंडिडेट के रूप में, एक प्रतिनिधि के रूप में आप कैसे दूसरों से अलग हैं। आपको ऐसे तीन अपनी ताकत, तीन ऐसे स्ट्रेंथ्स आइडेंटिफाई करनी है जो आपको लगता है जो लोगों के दिल में पहुंचे, जिससे लोग आपको अलग तरीके से देखें और लोग आपको वोट दें। तो तीन ऐसे यूएसपी आपकी क्या है, इसे आपको सबसे पहले ढूंढना है और उसे तैयार करना है इस तरीके से कि आप लोगों को बता सकें। तो पहले आपको काम ये करना है कि आप दूसरों से कैसे अलग हैं, आप कैसे दूसरों से अलग प्रत्याशी बन सकते हैं, कैंडिडेट बन सकते हैं, ये आपको खुद को पता करना है और उसे पता करके फिर आपको लोगों को कम्युनिकेट करना है। और आपके इस यूएसपी से आप अपने जो कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग हैं उनकी जरूरत, जरूरतों को और उनकी तकलीफों को, कठिनाइयों को कैसे दूर कर सकते हैं, इससे उसको लिंक करिए। तो यदि आप अपने तीन स्ट्रेंथ, तीन यूएसपी लोगों को बताते हैं और साथ ही साथ ये बताते हैं कि कैसे आपकी ये तीन स्ट्रेंथ मदद कर सकती है लोगों को उनकी ज़रूरतें पूरी करने के लिए और साथ ही साथ उनकी जो कठिनाई है जो समस्या है उनको दूर करने के लिए। तो समझिए कि आपने पहला जो कदम है वो बहुत मजबूती से रख दिया है। तो पहला जो आपको काम करना है तो ये करना है कि अपनी तीन यूएसपी, तीन स्ट्रेंथ जो है वो आपको पता करनी है, ठोस तरीके से पता करनी है और फिर उसे लोगों को कम्युनिकेट करना है। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे कि दूसरा पॉइंट क्या है किसी भी चुनाव को अपनी मुट्ठी में करने के लिए। तो दूसरा जो पॉइंट है वो है कि आपको जो इफेक्टिव कम्युनिकेशन है, प्रभावशाली संवाद जो है उसको मास्टर करना है, उसको आपको सीखना है, ताकि आपकी ये जो स्ट्रेंथ है, आपकी ये जो ताकत है, इससे आप लोगों को कम्युनिकेट कर सकें, कर सकें, आप लोगों को बता सकें, आप उन्हें समझा सकें और समझाकर अपने पक्ष में ला सकें। तो सबसे पहले तो आपको कम्युनिकेशन इस तरीके से करना है कि आपकी बात लोगों को समझ आनी चाहिए। आप क्या बोल रहे हैं, आप क्या उनसे अपेक्षा करते हैं, आप क्या उनसे अनुरोध कर रहे हैं, आप अपने बारे में क्या बता रहे हैं, इसको बहुत क्लियरली आपको डिफाइन करना है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जिस भाषा को समझते हैं, जिस तरीके से वो सम-, समझते हैं, उन्हें उनकी भाषा में उनके तरीके से आपको अपनी बात बतानी है। अब दूसरा जो चैलेंज आपके सामने आएगा कि आप लोगों को याद रखने पे कैसे मजबूर कर सकते हैं खुद को और खुद की बातों को। तो इसका जो सीक्रेट है वो ये है कि आप जो भी बात बताएं, जो भी आप मैसेज दें उनको, उनको स्टोरी टेलिंग के फॉर्म में बताएं, किसी कहानी के रूप में आप उन्हें बताएं। तो यदि हम कहानी के रूप में किसी चीज को बताते हैं लोगों को, तो वो काफी समय तक हमारे मन मस्तिष्क में याद रखा जाता है। इसीलिए स्टोरी टेलिंग की जो टेक्निक है उसको इस्तेमाल करिए। आप अपने अनुभव उनके साथ शेयर करिए, अपनी घटनाएं शेयर करिए, इस तरीके से अपनी बातों को बताइए, एक कहानी के रूप में, जैसे हम कहानी सुनते हैं उस तरीके से उनको अनुभव दीजिए, ताकि आपकी बात को लंबे समय तक वो याद रख सकें। तो दूसरी जो चीज आपको करनी है वो ये है कि आपको कम्युनिकेशन पे मास्टरी करनी है, संवाद को इतनी प्रैक्टिस करनी है कि आप बहुत ईजिली, आसानी से अपनी बात को लोगों तक पहुंचा सकें, बिल्कुल साफ और सरल शब्दों में। तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के तो यह पॉसिबल है नहीं। बिना अभ्यास के आप कम्युनिकेशन सीख नहीं सकते। यदि आपको कम्युनिकेशन सीखना है तो उसके ऊपर भी हमारे काफ़ी वीडियोस हैं, प्लेलिस्ट है पॉलिटिकल कम्युनिकेशन ट्रेनिंग के ऊपर, वहाँ जाइए, सारे वीडियोस देखिए, पॉइंट्स बनाइए और प्रैक्टिस कीजिए। या तो आईने के सामने, या अपने मोबाइल फ़ोन में शूट करके देखिए, या अपने दोस्तों या शुभचिंतक या जो परिवार के लोग आप सपोर्ट कर सकते हैं उनके साथ प्रैक्टिस करिए। तो ये काम यदि आप करते हैं तो आप देखेंगे कि कैसे आप भाषण कला में, बातचीत की कला में धीरे-धीरे माहिर होते जाएंगे। और ये सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है किसी भी नेता की कि प्रभावशाली तरीके से अपनी बात को रख सकें।
सहमत हैं आप? सहमत यदि हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख के जरूर बताइएगा कि ये क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो ये हो गई दूसरी बात। अब आते हैं तीसरे कदम पर, तीसरे स्टेप पे कि हमें क्या करना है जिससे कि हम किसी भी चुनाव में अपनी पकड़ मजबूत बना सकें। तो तीसरा जो काम आपको करना है कि आपने अपनी स्ट्रेंथ पता कर ली, आपने उसे कम्युनिकेट भी कर दिया, अब अपने इस काम को मल्टीप्लाई करने के लिए आपको चाहिए टीम, ताकि आपके बिहाफ पे आपके बात को, आपके मैसेज को कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप पहुंचा सको। इसके लिए एक बहुत मजबूत और एफिशिएंट टीम जो काम कर सके उसकी आवश्यकता है। तो कौन-कौन से काम आपको कराने, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि चुनाव में भाई हमें कौन-कौन से काम कराने हैं। और ये क्यों पता होना चाहिए कौन-कौन से काम कराने हैं, क्योंकि उसी के हिसाब से फिर आपको लोगों को तैयार करना है। एक काम करने वाला व्यक्ति जो है उसको दूसरे काम की जिम्मेदारी मत दीजिए, उसको जिस काम में इंटरेस्ट है, उसे जो काम आता है उसे वही काम दीजिए। तो आपको पता होना चाहिए कि मुझे कौन सा काम कराना है और किससे इस काम को कराना है। टीम ऐसी बनाई जाती है कि जो व्यक्ति जिसके लायक है उसको वही काम दिया जाए और उससे 100% लिया जाए। तो आपको एक अच्छी टीम बनाने के लिए ये देखना है सबसे पहले कि कौन-कौन से काम आपको करने हैं चुनाव में। इसके ऊपर भी काफ़ी वीडियोस बनाए गए, यदि आपको पता नहीं कि कौन-कौन से काम आपको करने हैं चुनाव जीतने के लिए तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, देखिए वहाँ पे वीडियोस, आपको बहुत ज़्यादा, बहुत सारी जानकारियाँ आपको मिल जाएंगे। कौन सा काम आपको करना है और उस काम को करने के लिए कौन सा व्यक्ति उपयुक्त है, इस तरीके से अपनी टीम तैयार कीजिए। और टीम कैसी होनी चाहिए? टीम जो है वो पैसे वाली टीम नहीं होनी चाहिए जिसे आप किराए पे रख रहे हैं या भाड़े पे बुला रहे हैं। टीम आपकी ऐसी होनी चाहिए जो आपके विचारों को देखकर आपके साथ जुड़ रहा हो, जो आपके जज्बे को देखकर आपके साथ जुड़ रहा हो, जो आपके लिए कुछ करना चाहता है, पैसे के लिए नहीं। पैसा तो बाई प्रोडक्ट है, आप पैसे भी किसी ना किसी को देंगे, लेकिन अगर आपको पैसा देना ही है तो ऐसे व्यक्ति को दीजिए जो आपके विजन के साथ, आपकी सोच के साथ, आपके काम के साथ जुड़ना चाहता हो, आपके प्रयास के साथ जुड़ना चाहता हो, उसको पैसे दीजिए। आपको वो पैसा लेगा लेकिन काम आपको मजबूती से करके देगा। तो इस प्रकार से आपको अपनी टीम तैयार करनी है और साथ ही साथ ये देखते जाइए कि जो भी जिम्मेदारियां आप लोगों को देते जा रहे हैं उसे ठीक तरीके से वो निर्वहन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। यदि कोई दिक्कत है तो उन्हें ट्रेनिंग दीजिए, उनसे बातचीत कीजिए, उनके साथ किसी अनुभवी व्यक्ति को लगाइए थोड़े समय के लिए और उन्हें तैयार करिए उस काम के लिए।
तो रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होता है, किसका क्या काम है, किसकी क्या जिम्मेदारी है, ये डिफाइन करना बहुत ज़रूरी है जब आप टीम तैयार करते हैं, अपनी राजनीतिक टीम या election की टीम। तो उनकी रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है ये उन्हें बताइए, वो काम उन्हें सिखाइए और फिर उन्हें मौका दीजिए उस काम को करने के लिए। और हमेशा उनके साथ बातचीत करते रहिए, उन्हें मोटिवेट करते रहिए, उनके अंदर जोश भरते रहिए और उनके कंधे पे हाथ रख के जब भी वो कोई अच्छा काम करे उनको शाबाशी ज़रूर दीजिए। तो इस प्रकार से आपकी एक अच्छी टीम तैयार हो सकती है अगले चुनाव के लिए। अब आते हैं हम चौथे पॉइंट पे, और वो है आपकी प्लानिंग। एक ऐसा प्लान आपको तैयार करना है जो आपको चुनाव जितवा सके। चुनाव है आंकड़ों का खेल, चुनाव है समीकरण का खेल, चुनाव है लोगों के समर्थन का खेल, चुनाव है परसेप्शन का खेल। तो ये जो स्ट्रैटेजी है, इस तरीके से यदि आप तैयार करते हैं अलग-अलग आयाम जो है चुनाव के, और आपको समझ आती है चीज़ें कि आपको कहाँ-कहाँ पकड़ बनानी है, किस तरीके से अपना समीकरण बिठाना है, परसेप्शन कैसे बिल्ड करना है, तो इसके लिए सबसे जो बढ़िया माध्यम होता है वो है आपका जो प्रचार है। तो आपका जो चुनाव प्रचार है उसको आप किस तरीके से डिजाइन करते हैं ये तय करता है कि आप चुनाव में किस तरीके से परफॉर्म करने वाले हैं, क्योंकि जैसा प्रचार तय करेंगे वैसे ही आपको उसका रिटर्न मिलेगा। तो आप अपने प्रचार से क्या अचीव करना चाहते हो, क्या प्राप्त करना चाहते हो, ये बहुत क्लियर होना चाहिए आपके माइंड में। विनिंग स्ट्रैटेजी इसको हम कहते हैं। क्या अचीव करना चाहते हैं, कितने वोट्स की पे आपकी नज़र है, कौन-कौन से समुदाय पे आपकी नज़र है, कौन से एज ग्रुप पे आपकी नज़र है, शहरी ग्रामीण क्षेत्र किस तरीके से आपका कॉन्स्टिट्यूएंसी बना हुआ है। तो आपका जो कैंपेन है वो बिल्कुल लेजर फोकस होना चाहिए कि जाके सीधा टारगेट करें जिसे आप टारगेट करना चाहते हो, तभी जाकर आप चुनाव में परफॉर्म कर पाओगे। फिर ये देखिए कि कौन-कौन से ऐसे राजनीतिक समीकरण हैं, सामाजिक समीकरण है जिसको आपको साधना है। तो ये हो गया आपका समीकरण का खेल, और आपका प्रचार भी है बिल्कुल इसी तरीके से पॉइंटेड होना चाहिए, लेजर फोकस्ड होना चाहिए। और जो भी टैक्टिक लगानी पड़े, जो भी आपको कलाकारी करनी पड़े, जिस तरीके से भी आपको कोई नया पैंतरा चलना पड़े चुनाव में, उसके लिए आप तैयार रहिए और उसके लिए आप तैयारी कर लीजिए कि किस समय पे आपको कौन सा पैंतरा चलना है। क्योंकि आप जितना सीधा-सीधा चलोगे, जरूरी नहीं कि आपके विरोधी आपकी तरह सीधे-सीधे चल रहे हो। आपके विरोधी रोज आपके सामने एक नया चैलेंज लेके आएंगे, आपके विरोधी जो है रोज आपको एक नई दिक्कत में डालेंगे, आपके विरोधी रोज आपके सामने एक नया अवरोध, एक नया रोड़ा लाके खड़ा कर देंगे। आपके लोगों को तोड़ेंगे, आपके वोट बैंक को तोड़ेंगे, आपको तरह तरह की जो चैलेंज है वो आते रहेंगे। तो आपको कौन सा पैंतरा कब चलना है, ये पैंतरा आपको पहले से तैयार करके रखना है यदि आप चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करना चाहते हैं और चुनाव को अपने काबू में रखना चाहते हैं।
तो इसीलिए एक अच्छा विनिंग स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी डेवलप करना बहुत आवश्यक है यदि आप चुनाव जीतना चाहते हैं तो। तो इसके लिए आपको इस तरीके से प्रचार होना है, इस पर बहुत फोकस करना है। और दूसरा जो है आपकी प्लानिंग जो है वो किस तरीके से चल रही है, क्या उसमें चेंज करने की ज़रूरत है और कौन सी नई चीज़ उसमें करने की ज़रूरत है, इसके लिए आपको तैयारी करनी है। अब आते हैं पांचवा स्टेप पे। पांचवा जो स्टेप है वो है आपको अपने जो समर्थक हैं, लोग हैं, आपके वोटर हैं, उनके साथ किस प्रकार से संबंध स्थापित करना है, कैसे आपको उन तक पहुंचना है और कैसे वो आप पर भरोसा कर सके, इसकी रूपरेखा आपको तैयार करनी है। इसको बोलते हैं एंगेजमेंट विद द वोटर्स. तो पहला तो है विजिबिलिटी आपकी, आपको दिखना बहुत आवश्यक है। हर वोटर जो है अपने प्रत्याशी को देखना चाहता है। हर गांव के लोग ये चाहते हैं कि भाई जो प्रत्याशी, जो कैंडिडेट है वो मेरे गांव में आना चाहिए, मेरे गली में आना चाहिए, मेरे घर तक आना चाहिए। ये लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है। तो आप कितने कम समय में कितने ज़्यादा जगह तक पहुंच सकते हैं, कैसे पहुंचेंगे, इसकी आपको स्ट्रैटेजी तैयार करनी है। कितनी बड़ी मीटिंग्स करनी है, कितनी रैली करनी है, कितनी पदयात्रा करनी है, कितनी बाइक रैली करनी है, कितनी सभाएं करनी है, ये आपको प्लान करना है ताकि इन सब माध्यम के द्वारा आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें, अपनी पहचान उन्हें बता सकें, आप एटलीस्ट एक बार शक्ल अपनी दिखा सकें उन्हें कि मैं आपका कैंडिडेट हूं और आपका समर्थन प्राप्त करना चाहता हूं। फिर जब आप पहुंचे तो दूसरा काम आपको ये करना है कि उनकी जो भी ज़रूरतें हैं, उनकी जो भी समस्याएं हैं, जो भी अपेक्षाएं हैं, उनको पूरी करने के लिए आपके पास क्या है, ये बात भी उन्हें बतानी पड़ेगी। तो नंबर टू याद करिए आप, इफेक्टिव कम्युनिकेशन, उसके लिए भी आपको तैयार रहना है कि सिर्फ पहुंचना नहीं है, आपको बात भी बताना है। और साथ ही साथ जब आप किसी जगह पर जाते हैं तो उस जगह की अलग समस्या होती है, उस जगह की अलग एक कहानी होती है, उस जगह के अलग तरीके से लोग आपकी बात सुनना चाहते हैं, आपसे समर्थन प्राप्त करना चाहते हैं और आपसे वो बात सुनना चाहते हैं जिससे उनकी समस्या का समाधान हो सके। तो आपको वहां पर उसी समय उसका जवाब भी देना है। तो पहले से तैयारी करके आपको जाना पड़ेगा कि किस जगह आप जा रहे हो, क्या-क्या समस्याएं वहां पर हैं, वहाँ के लोकल लोगों से आपके सर्वे रिपोर्ट में अगर आपने सर्वे कराया वहाँ आपको मिल जाएगी जानकारी। तो जिस जगह आप जा रहे हो वहाँ की पूरी तैयारी करके जाओ। अगर आपने वो मौका खो दिया तो दोबारा आप शायद नहीं पहुंच पाओगे वहाँ पे और शायद वहाँ के लोग दोबारा आपको मौका भी नहीं देंगे। तो इसीलिए राजनीति में चुनाव के समय जो मौका होता है वो फर्स्ट एंड फाइनल होता है, वहाँ पे वो मौका आपको चूकना नहीं है। तो आपको अपने वोटर के साथ कैसे संबंध स्थापित करना है इसकी भी आपको बहुत अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक बहुत अच्छा शेड्यूल तैयार करना पड़ेगा कि किस दिन किस समय कहाँ पहुंचेंगे।
और साथ ही साथ आपके कार्यक्रम होने के बाद वहां से आपको फीडबैक भी लेना है कि आपका कार्यक्रम कैसा रहा, क्या अच्छा रहा, क्या चूक रह गई, क्या ऐसी कमी रह गई जिसे आप पूरा कर सकते हैं, या कौन सी ऐसी गलती हो गई जिसे आप सुधार सकते हैं, या कौन सी ऐसी गलती हो गई है जिसकी सज़ा आपको आने वाले चुनाव में भुगतनी भी पड़ेगी। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए ताकि यहाँ की, यहाँ का जो आपका, आप, आप, आपका जो लॉस हो रहा है उसको कहीं और से आप कवर कर सको। तो इस तरीके से आपको वोटर मैनेजमेंट करना है और यही आपको सीखना है यदि आप चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करना चाहते हैं तो। अब आते हैं छठवें और आखिरी स्टेप पर। छठवां स्टेप जो है वो है सोशल मीडिया और टेक्नोलॉजी। सोशल मीडिया एक ऐसा हथियार है आपके पास जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा परिवारों तक पहुंचा सकता है और साथ ही साथ जो युवा वोटर्स हैं, जो निर्णायक वोटर होते हैं, उन तक अपनी राय कायम करने में आपकी मदद कर सकता है। इसलिए आप सबको ये सीखना है कि सोशल मीडिया का बेहतर से बेहतर इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं। सिर्फ सोशल मीडिया के लिए कंपनी हायर कर ली, एजेंसी हायर कर ली और वो आपके लिए पोस्टिंग कर रहा है, बात इससे नहीं बनती। आपको भी ये समझ होनी चाहिए कि जो भी जानकारी आपको क्षेत्र को लेकर है, अपने लोग को लेकर है, वोटर को लेकर है, उसको आप सोशल मीडिया के माध्यम से कैसे एड्रेस कर सकते हो, कैसे आपके दिल की जो बात है, मन की जो बात है, उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा वोटर तक पहुंचा सकें, अलग-अलग जगह तक पहुंचा सके। कार्यक्रम आप एक जगह कर रहे हैं, लेकिन उसे एक कार्यक्रम की आपकी जो बात है, आपकी जो सोच है, कैसे उसे पूरे क्षेत्र में आप पहुंचा सके, ये ताकत है सोशल मीडिया की। तो यहाँ पर आपके सबसे ज़्यादा वोटर मौजूद हैं सोशल मीडिया पर। तो बजाय इसके आप लोगों को पकड़ें, आप कोशिश ये करिए कि कैसे उनके मोबाइल तक पहुंचे, कैसे आपका कंटेंट जो है, आपका चेहरा जो है, आपकी बात जो है, वो लोगों के मोबाइल तक आप पहुंचा सकें। दूसरा जो टेक्निक आपको यूज करना है वो है डेटा एनालिटिक्स। डेटा एनालिटिक्स मतलब चुनाव में मैंने बताया कि आंकड़ों का खेल है, तो वो जो डेटा है आपके पास वो आपको समझ देगी कि कहाँ कहाँ आपको ज़्यादा मेहनत करनी, कहाँ टारगेट करना है, कहाँ आपको अपनी पकड़ मजबूत बनानी है और कौन सा किला आपको बचा कर रखना है। तो आपका जो वोटर का जो नेचर है, जो कैरेक्टर है, उसकी क्या तासीर है, इसको समझने में मदद करती है डेटा एनालिटिक्स। आपको नहीं आता, अच्छी एजेंसी हायर कीजिए जो आपको ये काम करके दे सके। और तीसरा है कि आप वोटर को टारगेट कैसे करें, कैसे आप हर एक वोटर को टारगेट कर सकें, मैन टू मैन मार्किंग कर सकें, एक एक वोटर की पहचान कर सकें, उसके परिवार की पहचान कर सकें, वो समझ, आप समझ सकें कि ये वोटर क्या चाहता है, किस तरफ का है, कौन सी पार्टी का है। तो यदि आप ये छह काम कर लेते हैं।
तो आप चुनाव में बेहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं। हम elections का काम करते हैं और यही काम करते हैं, जो भी हमारे क्लाइंट्स होते हैं उनके लिए हम यही काम करते हैं और यही काम करके ही उनको अच्छे से अच्छे वोटों से जिताने का हम प्रयास करते हैं। तो यदि आप भी ये छह काम कर लें जो हम काम करते हैं, उसका सीक्रेट मैंने आपको बता दिया है, तो आप भी हर चुनाव में बेहतरीन परफॉर्मेंस कर सकते हैं। इस बात को आप बहुत अच्छे से समझ लेते हैं। तो मैंने पहले ही आपको कहा था कि बहुत सारे नोट्स बनाइए और वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिए। तो दोस्तों, यदि छह पॉइंट्स आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और साथ ही साथ शेयर भी करिए ताकि आप दूसरों की भी मदद कर सकें। और यदि आपको कंटेंट अच्छा लगा, छह पॉइंट अच्छे लगे, तो एक लाइक तो बनता ही है। और जब आप लाइक करते हैं तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है इस तरीके के और वीडियोस आपके लिए बनाए, क्योंकि हमें लगता है कि आप वीडियो को पसंद कर रहे हैं और हमें लाइक्स दे रहे हैं। यदि आप कुछ कहना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स है, उस पर अपनी बात रखिए कि आप इन छह स्टेप में से कौन कौन से स्टेप हैं जिस पे आप काम कर रहे हैं, जिसमें आपकी स्ट्रेंथ है, और कौन से ऐसा क्षेत्र है, कौन सा ऐसा स्टेप है जिसमें आप और काम करना चाहते हैं या आप कोई राय चाहते हैं उस बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। दोस्तों, यदि आप Political Training में इंटरेस्टेड हैं तो हमारे पॉलिटिकल सक्सेस क्लब में आपका स्वागत है। पॉलिटिकल सक्सेस क्लब की जो मेंबरशिप है, वीआईपी मेंबरशिप, ये अभी कुछ समय के लिए बिल्कुल फ्री रखी गई है। तो यदि आप Political Training में इंटरेस्टेड हैं, Political Training ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। उस लिंक में अपने आप को रजिस्टर जरूर करें और फ्री कोर्स के माध्यम से, वीआईपी मेंबरशिप के माध्यम से हमारे पॉलिटिकल सक्सेस क्लब का मेंबर बने। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। और भी वीडियोस हैं, उन्हें आप देखते रहिए, पॉलिटिक्स और लीडरशिप सीखते रहिए, चुनाव की तैयारी जोरदार तरीके से करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलेंगे। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।